हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, जान जाएगी और क्या और क्या होगा। एक दफ़ा फिर सरदारी।
चलो फिर एक बारी फिर किथे taobat.
और ये एक चश्मा आया है, आंदा बच्चा बीच में बन के तितली दिल उड़ा उड़ा, वो मुझे सॉन्ग याद आ गया लगा। ये कहाँ से मिला है? ये जो ब्रायलर मुर्गी है कम अज़ कम कोई सात आठ किलो की मुर्गी है, देखें और सेहत देखें और माशाल्लाह देखें कैसे भाग रही है। ये भी पूरा, और ये मुकामी बच्चा है देखें। अब ये क्या करेगा, ये गंद कहाँ फेंकेगा? ये मैं इसका पीछे कर रहा हूँ, मैं देखूँगा ये गंद कहाँ फेंक के आएगा। अगर तो ये दरिया में फेंकेगा तो ये देखें, ये देखें, देखें ये दरिया में चल। अस्सलाम वालेकुम, टू मंकीज़ के साथ मैं हूँ शाहिद। एक दफ़ा फिर सरदारी सरदारी में खड़ा हूँ। जैसे कि पिछले जैसे कि पिछले एपिसोड में बताया था कि taobat यहाँ से नौ किलोमीटर है और दो साल पहले हम लोग आए थे और सबसे अहम वजह कि वो हम लोग आए थे कोरोना के सीज़न में। अब क्या बदला है वहाँ पे, क्या एक्टिविटी हो रही है, रोड की कंडीशन क्या है, आपको गाइड करते हैं, आए हमारे साथ। देख रहे हैं पीछे क्या खूबसूरत मंज़र है, ये पानी बह रहा है और जो इसका साउंड आ रहा है कानों में, ये लाख दर्जे म्यूज़िक से बेहतर है। मैं आपको इसी मिस इसी ये पानी का जो म्यूज़िक चल रहा है यही लगा के दिखाऊंगा, इसी में ही पूरा व्लॉग बनाऊंगा, कोई आर्टिफिशियल म्यूज़िक नहीं होगा।
चलो फिर एक बारी फिर किथे taobat.
और ये है जी Jahangir भाई।
Taobat Taobat Taobat.
जहांगीर भाई कहाँ जा रहे हैं? पहुँचते पहुँचते रोड की कंडीशन आपको दिखा रहे हैं। और ये एक चश्मा आया है, इसको आबे शफा चश्मा बोलते हैं। प्यास भी लग रही थी, चलें थोड़ी सी शफा भी ले लेते हैं, पानी भी पीते हैं। बहुत ठंडा है, गिलास होना चाहिए था, बोतल होनी चाहिए थी।
आंदा बच्चा। रोड पे तो कोई नहीं रोकता यार।
आन दे पीछे पीछे आन दे।
हम्म
ऊपर गए मैं
ये ट्राउट फार्म है ना?
जी जी वो पीछे है taobat।
लें जी, छोटा मंकी अपनी फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंच चुका है। बड़ा मंकी ज़रा तस्वीरें बनाने में मसरूफ़ है। वो कह रहा है कि यार मुझे आज दिखाओ ही ना। वो तो एग्री नहीं कर रहा था कि यार हमारा एपिसोड पहले हुआ पड़ा है। मैंने कहा नहीं यार, थोड़ी सी जो डेवलपमेंट अगेन हुई है वो दिखाते हैं, एक नया एपिसोड बनाते हैं, कुछ नई चीज़ें हुई हैं। मेरे सामने एक हट है, वो मुझे बड़ा प्यारा लग रहा है कि कश्मीर का सबसे खूबसूरत तरीन पॉइंट है taobat. मगर यार हमने इनकी केयर करनी है। मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़ जो आप देखेंगे तो और कहेंगे नहीं यार ये खैर टूरिस्ट तो इतना गंद नहीं फैला सकते, ये गंद कौन फैला सकता है, आप खुद ही फैसला कर लीजिएगा। आएँ ज़रा भाई, दिखाएं ज़रा, इधर आएँ जी, देखें आप खुद फैसला कर लें कि ये कोई जो है टूरिस्ट आके इतना गंद फैला सकता है, मुझे बताएं। ये भाई थोड़ा सा मुकामी को भी सोचना पड़ेगा, इसकी खूबसूरती अगर बरकरार रखनी है आपने तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी आपको, तो फिर ही हम लोग इसको मेंटेन रख सकते हैं। जैसे मैं बता रहा था कि जब दो साल पहले हम लोग मई में आए थे तो यहाँ तक पानी था, और ख़ैर पीछे डैम भी उन्होंने बना लिया है, थोड़ा सा उसकी वजह से भी पानी कम है। खैर मैं आगे थोड़ा सा और जाना चाह रहा हूँ।
देखें पिक्चर्स के लिए क्या खूबसूरत तरीन पॉइंट है यार। भाई पीछे के लिए कर सकते हो? कर सकते हो ना? निकाल लूँगा मैं खुद ही, तू वीडियो बना। <laughs> आजा। और इनको ज़रा पानी के क्लोज दिखाते हैं। अच्छा व्यू आ रहा है ना, दिल कर रहा है ना यहाँ पिक्चर बनाने को। आप लोग भी आए यहाँ पे बैठ के पिक्चर बनवाएं, बहुत अच्छा व्यू है। और ये देखें जी दरिया, इसकी रवानी कम है और सबसे अहम बात इसमें ट्राउट फिश भी होती है, ऐसे काबू नहीं आती, उसके लिए आपको पूरे सामान के साथ आना पड़ता है और उसका परमिट भी लेना पड़ता है। खैर परमिट तो महंगा नहीं है, आप आएँ सामान लेके आएँ, फिशिंग करें यहाँ पे। पाँच रुपये का परमिट है यार, कहीं से भी मिल जाता है यहाँ से। taobat में जिस नेचुरल खूबसूरती की बात की जाती है, आ, मेरे सामने दो चार गायें हैं, बड़ी खूबसूरती से चल रही हैं, जो कश्मीर की खूबसूरती में और इजाफा कर रही हैं। इनके पास जाता हूँ मैं, देखता हूँ भागेंगी तो नहीं मेरे साथ। ठहरे देखें ज़रा, ये देखें ज़रा जी, कितनी अपनी मस्ती है, अपनी मस्ती में चल रही हैं। अच्छा मैं वहाँ पे खड़ा हुआ था तो मुझे ये फूल इतने को ज़्यादा अट्रैक्ट किए हैं कि यार मेरे मुझे यहाँ पे आए बगैर रहा नहीं गया। और मैं कहता हूँ, मैंने सोचा चलें आपको भी दिखाते हैं। ये बटरफ्लाई आप देख रहे होंगे मेरे साथ, और मैं चाह रहा था यार तितलियों के बीच में बन के तितली दिल उड़ा उड़ा, वो मुझे सॉन्ग याद आ गया, लगा नहीं सकता, कॉपीराइट आएगा। चलें, फूल कैसे हैं, अक्सर हम लोग बचपन में किताबों में देखते थे कि वो वाले फूल हैं, इसका भी आप क्लोज दिखाते हैं। आए भाई ये भी दिखाएं ज़रा इनको। ये दिल उड़ा उड़ा। जिस तरह हम हल्की हल्की सी धूप का मज़ा ले रहे हैं, इसी तरह ये देखें एक काऊ भी है, ये भी इसी तरह धूप का मज़ा ले रही है। वो भी थोड़ी सी यार जानदार तो है ना, हल्की हल्की ठंडा है यहाँ पे अभी भी। आओ भाई देखें जी कितना प्यारा कितना प्यारा ये चल रही है, क्या नेचुरल ब्यूटी है यार। दिल करता है बंदा बस यहीं रुक जाए बस। सर्दियों में ये इलाका ज़्यादातर बंद रहता है, जैसा कि पहले भी आपको बताया, मगर ये दुनिया से कटते नहीं हैं। यहाँ पे सिग्नल सिग्नल जो हैं वो प्रॉपर चलते हैं। पहले तो यहाँ लाइट जाती नहीं है क्योंकि इनके अपने पावर प्लांट है। दूसरा, हर घर में सोलर लग रहा है, हर घर में देखें डिश पड़ी हुई है। तो अगर ये चार पाँच महीने बंद रहते हैं तो ये सारा दिन इंजॉय करते हैं, टेंशन की कोई बात नहीं है। और दिखाता हूँ आए। अच्छा, जैसा कि आपको पहले बताया था कि हुंजा स्कर्दू में एजुकेशन की जो रेशो है वो हंड्रेड परसेंट है, और सबसे ज़्यादा खुशी की बात अब ये है कि यहाँ पे भी एजुकेशन की रेशो में इजाफ़ा हो रहा है। काफ़ी ज़्यादा एन जी ओज़ और गवर्नमेंट भी यहाँ पे बच्चियों के स्कूल बना रही है। ये मेरे पीछे आप देख रहे होंगे मिलियन स्माइल फाउंडेशन स्कूल, और फाउंडेशन ने बनाया मगर तालीम तो यहाँ के लोग हासिल कर रहे हैं ना। इसी तरह मैंने और बेशुमार स्कूल देखे हैं जहाँ पे गवर्नमेंट के, यहाँ पे बच्चे एजुकेशन हासिल कर रहे हैं। ये अच्छी बात है यहाँ पे।
अच्छा, फ्रूट की बात की जाए तो यहाँ पे अखरोट के दरख्त के बिल्कुल नीचे खड़ा हूँ और जहाँ पे कैमरामैन खड़ा है वहाँ पे सेब का दरख्त है। सबसे जो मुश्किल है यहाँ पे फ्रूट का पकना है, क्योंकि यहाँ पे धूप थोड़ी सी कम होती है, कम अरसे के लिए होती है, तो फ्रूट पकता नहीं, ख़राब हो जाता है। मगर हो सकता है ये कोई कच्चा कुचा कोई निज़ाम डाल देते हों, कोई मुरब्बा शब्बा बन जाता हो, कोई चटनी शटनी बना लेते हों, ये कोई हो सकता है कोई निज़ाम। फ़िलहाल तो मेरा मुझे लग रहा है कि एक आधा सेब तोड़ के खाना चाहिए अगर कोई सही नज़र आ जाए मुझे तो। अच्छा, कश्मीर में आपको सारे ऐसे लकड़ी के घर मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे लोकल कंस्ट्रक्शन जो है वो ज़्यादा महंगी है और लोग दरख्त काट के अपनी ज़रूरियात पूरा करते हैं। इस टाइम जो मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा जो दे रही है वो मुझे दे रही है पानी की आवाज़। इसके इससे बढ़कर कोई म्यूज़िक नहीं हो सकता। और जो मैं आपको चीज़ दिखाने लगा हूँ कि यहाँ के लोग लकड़ियाँ कैसे जो है ना वो घरों में पहुँचाते हैं, क्योंकि यहाँ पे ज़रा दरख्त काट के उसको नीचे फेंका जाता है पहाड़ों से, वो पानी के ज़रिए फिर एंड तक, जैसे समुद्री रास्ते होते हैं, समुद्री रास्ते जो ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन होती है वो ज़रा सस्ती पड़ती है। तो ये लोग भी ऐसे ही करते हैं कि दरिया में फेंकते हैं लकड़ी और वो आगे जाके उठा लेते हैं भाई। अगर आपको भूख लगी है तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि खाने पीने की चीज़ें यहाँ पे ना हो। खैर मुझे थोड़ी सी भूख लग रही है और ये बिल्कुल साथ इस साइड पे ये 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 पकौड़ों की दुकान है। पकौड़े मुझे थोड़े से काफ़ी पसंद हैं। और ये मेरे पीछे देख रहे हैं आप कितना प्यारा उसने व्यू पॉइंट बनाया है। यहाँ पे बैठ के मैं अभी ऑर्डर करता हूँ और यहाँ बैठ के खाऊंगा, मगर आपको दिखाऊंगा नहीं क्योंकि अक्सर हम लोग जाते हैं शादियों पे, वो कहते हैं खाने की वीडियो नहीं बनानी, तो मैं भी नहीं बनाऊंगा। लाहौर में या पूरे Pakistan में इसके अलावा जहाँ में आपकी गाड़ी गंदी होती है आपको पाँच से छः सौ रुपये दे के वॉश करवानी पड़ती है कार सर्विस पे जाके। और यहाँ पे तो भाई देसी माहौल है, ये देखें कार वॉश हो रही है, जीप वॉश हो रही है और मुफ्त हो रही है। दरिया का पानी है, बहाएँ जो मर्ज़ी करें, नहाएँ, वॉश करें। अच्छा, यहाँ पे खड़े होने का मकसद कोई ख़ास नहीं है, सिर्फ ये मकसद है कि लास्ट में यहाँ पे आया था तो बारिश हो रही थी, मैं यहाँ पे बैठ के सिर्फ बारिश इंजॉय कर रहा था और बच्चे वो खेल रहे थे, बच्चों बच्चे उसके साथ खेल रहे थे, उन्होंने वो पाइप का टायर बनाया हुआ था, तो बस वो मुझे याद आ गया, तो मैं कहा चलो एक हल्का सा एक लिंक यहाँ पे भी देते हैं।
कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? कहाँ पे? ये क्या कर रहे हो? ओए, ये कहाँ से मिला है? वहाँ से मिला है? ओए, इतना प्यारा बच्चा। चलो देखें जी, स्कूल की छुट्टी हो गई है और ये सबसे आगे तो मुझे मोनीटर लग रहा है, ये सबसे शरारती भी लग रहा है। ये शरारतें करते करते ये आ रहे हैं। इस वक्त खड़ा हूँ मैं खेत में, खेत में तो नहीं खड़ा, खेत के बाहर ही खड़ा हूँ। और ये है मकई का खेत। कश्मीर में, तकरीबन कश्मीर में जो ये मकई की ज़्यादा काश्त होती है, गंदम की काश्त यहाँ पे हो नहीं सकती। और ये अपनी ज़रूरियात की चीज़ें ख़ुद ही उगाते हैं और ख़ुद ही खाते हैं। बाकी जो गंदम होती है वो पंजाब से आती है, वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ती है। मकई का इस्तेमाल यहाँ पे ज़्यादा है और आलू भी इसके अंदर ही होते हैं, लोबिया इनके अंदर ही काश्त किया होता है, वो भी आपको दिखाता हूँ मैं। अच्छा, चूँकि ये इलाका तकरीबन पंजाब से एक दो दो दिन की दूरी पे है, तो सप्ला सप्लाई जो होती है यहाँ पे थोड़ी सी लेट पहुँचती है। तो उनमें ब्रायलर मुर्गी जो हम लोग चिकन खाते हैं, और वो भी ज़ाहिर सी बात है ट्रैवल करके रोज़ रोज़ तो नहीं आ सकती। तो यहाँ पे जो ब्रायलर हैं वो भी तकरीबन देसी हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, आप ब्रायलर के पीछे भागेंगे वो बहुत तेज़ भागेगी। लाहौर में जो ब्रायलर मिलती है वहाँ पे तो आप उसको वो हिलती नहीं, अपने पाँव में नहीं खड़ा हो सकती। यहाँ पे ब्रायलर दिखाता हूँ और देसी मुर्गियाँ दिखाता हूँ कि वो कैसी हैं। ये देखें जी, मैं ब्रायलर मुर्गी के पास जा रहा हूँ और देखें <laughs> ये जो ब्रायलर मुर्गी है कम अज़ कम कोई सात आठ किलो की मुर्गी है, देखें और सेहत देखें और माशाल्लाह देखें कैसे भाग रही है। ये भी पूरा, ये भी प्रॉपर देसी हो चुकी है भाई। और ये मुकामी बच्चा है, देखें अब ये क्या करेगा, ये गंद कहाँ फेंकेगा। ये मैं इसका पीछे कर रहा हूँ, मैं देखूँगा ये गंद कहाँ फेंक के आएगा। अगर तो ये दरिया में फेंकेगा तो ये देखें, ये देखें, देखें ये दरिया में चल। अच्छा जी, जब मैं दो साल पहले हम लोग यहाँ पे आए थे तो ये डीर नेशनल पार्क यहाँ पे नहीं था, और अब थोड़े से गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक पार्क शॉप बनाना शुरू कर दी है। खूबसूरती के लिए लोग आते हैं और अपनी पिक्चर शिक्चर बनाते हैं, फ़ोटो शूट करते हैं, इंजॉय करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुर्तज़ा भाई और साथ तैमूर भाई। तैमूर भाई लाहौर से हैं। तो तैमूर तैमूर भाई मुझे अभी मिले हैं और इन्होंने बताया कि मेरा वॉलेट गुम हो गया, मेरे साथ ट्रेजेडी हो गई है।
अस्सलाम वालेकुम सर, मैं बेसिक लाहौर से हूँ।
ठीक है,
तो मैं इधर आया था एज अ टूरिस्ट। तो जब मैं रास्ते में पहुंचा ना तो मेरी दिली ख्वाहिश थी कि मैं गाड़ी के अंदर तो वैसे भी वॉमिटिंग वगैरह का तबीयत ख़राब होती है तो मैं बीच में नहीं बैठता, थोड़ी देर बैठा उसके बाद मैं छत पे चला गया। तो मेरा वॉलेट शॉलेट ना आगे पीछे हो गया, मेरी आंख लग गई उस वजह से। तो मैं कल आगे जब इधर पहुंचा हूँ तो मैं इधर बैठा इनकी शॉप पे, तो ये माशाल्लाह इखलाक के इतने अच्छे हैं कि इन्होंने मेरे से पूछा कि आपको क्या परेशानी है। मैंने कहा, इन्होंने बताया सारी बातें। मैंने कहा यार ये मसला है मेरे साथ, ये ट्रेजेडी हो चुकी है। तो कल से लेके अभी तक सर इन्होंने मेरी एक एक चीज़ का, यानी कि बाल बराबर भी, बाल की नोक बराबर भी इन्होंने मुझे परेशानी नहीं होने दी। मेरा खाना पीना, मेरी रहाइश, मेरा नाश्ता, रात को डिनर अच्छा, हर चीज़ का ख्याल रखा है। अब ये मुझे वापस भिजवाने का भी इंतज़ाम कर रहे हैं।
ये था आज का हमारा एपिसोड। दो साल पहले और अब का फ़र्क मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है और इसके अच्छे पहलू भी दिखाए हैं, इसके बुरे पहलू भी दिखाए हैं, गंदगी के बारे में भी दिखाया है कि लोग किस तरह गंदगी फैला रहे हैं, किस तरह मुकामी गंदगी फेंक रहे हैं। फ़ैसला आपने करना है। और बाकी taobat को कश्मीर का सबसे खूबसूरत पॉइंट कहा जाता है। अल्लाह हाफिज़।